नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम विजिट करने वाले हैं Nathdwara के उन फेमस प्लेसेस को जिन्हें यहाँ आने वाला हर व्यक्ति जरूर घूमना चाहता है, जिनमें है Shrinath temple, statue of belief. पर वीडियो की शुरुआत करते हैं उस ऐतिहासिक जगह से जो राणाओं के राणा महाराणा प्रताप की वीरता का प्रतीक है। नाम है जिसका हल्दी घाटी। Nathdwara से मात्र 15 किलोमीटर दूर यह ऐतिहासिक जगह अकबर और महाराणा प्रताप के बीच हुए युद्ध की युद्ध भूमि है। पहाड़ों के हल्दी रंग के कारण इस जगह का नाम हल्दी घाटी रखा है। यहाँ पर कई ऊंची ऊंची पहाड़ी घाटियां हैं जिनका रंग पूरी तरह से हल्दी कलर का है। इस घाटी से मात्र 500 मीटर की दूरी पर जंगलों के बीच में बना एक दर्रा, जिसे हल्दी घाटी दर्रा कहा जाता है, जो महाराणा प्रताप के सैनिकों के द्वारा बनाया गया था। युद्ध के दौरान राणा के सैनिक इसी जगह रहा करते थे। थोड़ा और आगे चलने पर आपको दिखती है महाराणा प्रताप की वो गुफा, जहां संघर्ष के दिनों में महाराणा प्रताप रहा करते थे। और इसके कुछ ही पास में बना है चेतक समाधि और महाराणा प्रताप मेमोरियल। वीरता के प्रतीक इन ऐतिहासिक धरोहरों को देखने के बाद आइए आपको शेयर कराते हैं हाल ही में बनकर तैयार हुए statue Of belief को, यानी शिव भगवान की 352 फीट ऊंची मूर्ति, जो विश्व में शिव भगवान की सबसे ऊंची मूर्ति होने का खिताब भी रखती है। यहाँ पर अलग अलग जगहों में विजिट करने के अलग अलग चार्जेस हैं। मैं आपको मिनिमम 200 रुपये वाले टिकट में दिखाता हूँ जो आप यहाँ घूम सकते हैं। यहाँ कई गार्डन, रेस्टोरेंट व एंटरटेनमेंट पार्क हैं जहाँ पर आप कई स्पोर्ट एक्टिविटी कर सकते हैं। इस बड़े पार्क को घूमने के लिए आप यहाँ चलने वाली स्पेशल रेलगाड़ी भी हायर कर सकते हैं। विशाल नंदी से शुरू होने वाली 84 सीढ़ियाँ शिवजी के इस बड़ी स्टेचू के पांव पे पास जाके बने बड़े एरिया में जाके खत्म होती है। इस विशाल मूर्ति में म्यूजियम और ऑडिटोरियम भी है। साथ ही आप यहाँ शिवजी के मस्तक तक जाकर जलाभिषेक भी कर सकते हैं, पर इसके लिए आपको अलग से पे करना होगा। पर हाँ दोस्तों, 200 रुपये के मिनिमम टिकट में हम शिवजी के चरणों को छूकर आशीर्वाद तो ले ही सकते हैं। और इस जगह से पूरे Nathdwara शहर का बहुत ही सुंदर नज़ारा दिखाई देता है। फिर से गार्डन की तरफ आने पर आप यहाँ बने मेज गार्डन यानी भूल भुलैया को घूमना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। शिवजी की इस बड़ी प्रतिमा को देखने के बाद आइए चलते हैं Nathdwara के उस फेमस श्रीनाथ मंदिर की ओर, जहां का रास्ता इन भीड़ भाड़ वाली गलियों से होकर गुजरता है। Nathdwara का एक खूबसूरत मार्केट यहाँ आने वाले सैलानियों और खूबसूरत दुकानों से हमेशा सजा रहता है। यहाँ पर कृष्ण भगवान बालक अवस्था में विराजमान है। वैसे दोस्तों, उदयपुर के नज़दीक होने के कारण यहाँ पर चहल पहल साल भर बनी रहती है। Nathdwara के नज़दीक कई और फेमस प्लेसेस हैं, जिनमें कुंभलगढ़, रणकपुर काफ़ी लोकप्रिय हैं।
जिनकी वीडियो मेरे इस चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड है। चैनल को सब्सक्राइब करके आप उन वीडियो को भी इंजॉय कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको भी नाथद्वारा विजिट करने का मौका मिला है तो अपना एक्सपीरियंस कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। वीडियो को अब समाप्त करने का समय आया है। जल्दी मिलते हैं किसी और खूबसूरत जगह के खूबसूरत सफ़र पर। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।